हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो आज आज देखो मौसम कितना सुहाना हो रखा है, बारिश का सब मौसम हो रखा है और अभी बारिश आने वाली है। तो देखते हैं हमारी वीडियो कितनी बनती है। मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि यहाँ अलग सा क्या है ऑस्ट्रेलिया में, तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी यहाँ का कल्चर कैसा है, है और यहाँ का लाइफस्टाइल कैसा है। आज हम अपनी वीडियो में इसके बारे में बताएंगे। तो जो मेरी पिछली वीडियो थी आपने उसको बहुत प्यार दिया और मेरी वो वीडियो जो है वो तेरह लाख लोगों ने देखी, उसका मैं तहे दिल से धन्यवाद करती हूँ। और प्लीज़ मेरी वीडियो को इसी तरह आप लोग देखते रहना, तो मुझे भी थोड़ा मोटिवेशन मिलता है कि मैं वीडियो अच्छे से अच्छे बना सकूँ। तो चलिए वीडियो की शुरुआत हम वहीं से करते हैं जहाँ से हमने वो वीडियो ख़त्म करी थी। उस वीडियो में हमने बताया था बच्चों को कि बच्चे के बारे में कि यहाँ पे बच्चों को नहीं पीटते, यहाँ पे सिर्फ डांट सकते हैं, बच्चों को मार नहीं सकते। तो वहीं से शुरुआत करते हैं अपने इस वीडियो की। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो हमारे इंडिया में तो बच्चे पैदा होते हैं तो माँ बाप के साथ ही रहते हैं, मतलब पैदा होने के साथ से ही माँ के साथ ही रहते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि बच्चा पैदा होता है तो उसके लिए अलग से बिस्तर लगता है, मतलब माँ बाप अपने साथ नहीं सुलाते, पैदा होते ही अलग सुलाते हैं। यहाँ क्या होता है बच्चों को जो यहाँ के माँ बाप होते हैं वो चौदह साल तक ही देखते हैं। उसके बाद क्या होता है बच्चा अपने आप अपनी देखभाल करता है, यानी कि अपने आप अपने पैरों पे खड़ा हो जाता है। यहाँ पे चौदह साल के बाद बच्चे अपने आप जॉब करने लग जाते हैं। जब बच्चे बड़े हो जाते हैं तो वो शादी उन्होंने जिससे भी करनी हो वो उनकी अपनी मर्ज़ी पे निर्भर होता है। माँ बाप को कोई लड़की या लड़का ढूंढने की इतनी ज़रूरत नहीं होती, माँ बाप मतलब ढूंढते ही नहीं है, बच्चे अपने आप ढूंढते हैं। यहाँ के यहाँ का कल्चर क्या है कि यहाँ पे जब बच्चे बड़े हो जाते हैं तो बच्चे जो है वो माँ बाप के साथ नहीं रहते, यानी अलग रहने लग जाते हैं, अलग घर लेके। तो तो दोस्तों सबसे पहले मैं बताऊं कि यहाँ पे नई कॉलोनी बन रही है। ये हम आए हुए नई कॉलोनी के उधर घूमते हुए, इसलिए देखो आपको वीडियो में थोड़ा गंदा सा दिख रहा होगा। इधर भी अभी नई कॉलोनी बन रही है, अभी मतलब यहाँ तो कट ही रहे हैं प्लॉट, और इधर ये बननी शुरू हो चुकी है, मतलब आधे मकान बन चुके हैं, आधे बन रहे हैं, तो आपको वो भी दिख जाएंगे वीडियो में। हाँ, तो हम बात कर रहे थे कि यहाँ पे जो बच्चे होते हैं बड़े होने के बाद माँ बाप के साथ नहीं रहते, अलग रहते हैं। यहाँ का कल्चर ही ऐसा है कि बच्चे माँ बाप के साथ रहते ही नहीं हैं। माँ बाप को मतलब बच्चों की शादी की चिंता नहीं होती, वो अपने आप ही अपने लिए पैसा जोड़ते हैं, अपने आप ही शादी करते हैं। और कई बच्चे तो ऐसे भी होते हैं जो शादी भी नहीं करते लेकिन इकट्ठे रहते हैं, मतलब लड़का लड़की इकट्ठे रहते हैं लिव इन में। तो यहाँ का कल्चर ऐसा है कि उसको बुरा नहीं मानते, लड़का लड़की साथ रहते हैं, उनके बच्चे भी हो जाते हैं और वो साथ रहते रहते बूढ़े भी हो जाते हैं, लेकिन उनको मतलब शादी का इतना दबाव नहीं होता उनके ऊपर कि शादी उन्हें करनी ही करनी है, ऐसा नहीं है। और यहाँ के लिए ये आम बात है इस तरह से। और हमारे यहाँ तो बच्चे जैसे बड़े हो जाते हैं माँ बाप के लिए चिंता हो जाती है कि भाई लड़का है तो लड़की ढूंढनी है, लड़की है तो लड़का ढूंढना है। तो यहाँ ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ के माँ बाप निश्चिंत होकर ज़िंदगी जीते हैं, उनको ना पैसा जोड़ना ना उनके उनके लिए लड़का लड़की देखना।
और यहाँ कई ऐसी फैमिलियाँ भी होती हैं जो अपना घर भी नहीं बनाते हैं, वो किराए के घर में ही पूरी ज़िंदगी बिता देते हैं। तो गाइस चलिए अब बात करते हैं यहाँ बच्चों की पढ़ाई की। यहाँ के जो बच्चे स्कूल जाते हैं पहली से पाँचवीं तक, वो उन बच्चों का बैग बिल्कुल हल्का होता है। उसमें क्या होता है, ज़्यादातर खाने पीने की चीज़ें होती हैं। और यहाँ के जो स्कूल होते हैं वो बच्चों को होमवर्क नहीं देते, मतलब कि बच्चे जो हैं जो भी पढ़ाई करते हैं वो स्कूल में ही करते हैं, घर में वो कोई पढ़ाई नहीं करते, वो उनको होमवर्क जो भी करना होता है वो स्कूल में ही करते हैं। तो यहाँ पे जो माँ बाप, यहाँ के जो माँ बाप होते हैं वो बच्चे पे बिल्कुल भी दबाव नहीं डालते कि भी तुमने पढ़ाई करनी है। यहाँ बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा मतलब जो ज़्यादा से ज़्यादा दसवीं पास कर रखी होती है बच्चों ने यहाँ के, मतलब उन पे ज़्यादा दबाव नहीं होता, पढ़ लिया तो पढ़ लिया, नहीं पढ़ा तो नहीं पढ़ा। बाकी यहाँ के बच्चे ऐसा नहीं है कि भाई पढ़े लिखे नहीं होते, जो जो पढ़ने में होशियार होते हैं वो यहाँ के इंजीनियर हैं, डॉक्टर हैं। मतलब जो यहाँ के माँ बाप हैं वो बच्चों पे बिल्कुल भी दबाव नहीं देते। जैसे हम लोग तो बहुत दबाव देते थे, भैया पढ़ाई करो, पेपर आने वाले हैं, चलो पढ़ाई करो पढ़ाई करो, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं। और जो यहाँ के बच्चे खेलने में तेज़ होते हैं और पढ़ने में होशियार होते हैं, यहाँ की गवर्नमेंट उनकी बहुत मदद करती है उनको आगे बढ़ाने के लिए। यहाँ की गवर्नमेंट जो है उनके काफ़ी मदद करती है। जो बच्चे यहाँ पे ज़्यादा पढ़ते लिखते नहीं हैं वो भी अपनी लाइफ यहाँ आराम से निकाल देते हैं, क्योंकि उनको यहाँ पे वैसे और काम काफ़ी मिल जाते हैं। जैसे यहाँ पे कई बच्चे होते हैं वो कैफ़े में लग जाते हैं, कई मॉल में लग जाते हैं, कई बच्चे यहाँ पे मैकडोनल्ड में लग जाते हैं। मतलब यहाँ पे काम भी काफ़ी है, तो बच्चे आराम से अपनी ज़िंदगी पूरी निकाल देते हैं और सैलरी भी उनको पूरी पूरी मिलती है। हाँ, यहाँ सैलरी का एक बड़ा अच्छा सिस्टम मैंने देखा है। यहाँ पे क्या है कि जो बहुत ज़्यादा कमाते हैं उसका भी लेवल उतना ही रहता है और जो कम कमाते हैं उसका लेवल भी उतना रहता है। और ऐसा क्यों होता है? क्योंकि यहाँ पे जो है, जो इनकम टैक्स है यहाँ पे, वो जो ज़्यादा सैलरी कमाते हैं उनके बहुत ज़्यादा कटता है। तो यहाँ पे लेवल क्या है, बड़े का और एक छोटे उसका दोनों का बराबर ही बैठ जाता है, क्योंकि जो ज़्यादा कमाता है उसके ज़्यादा पैसा कट जाता है, जो कम कमाता है उसका तो कटता ही कम है, लेकिन जो बहुत ज़्यादा कमाते हैं उनकी कमाई भी घट के वापस उसी लेवल पे आ जाती है कम कमाने वाले के बराबर पे। मतलब 19-20 का फ़र्क रहता है यहाँ पे, ज़्यादा फ़र्क नहीं रहता कि यहाँ के लोग पाँच दिन जॉब पे जाते हैं और दो दिन अपना घूमते फिरते हैं, मतलब अपनी लाइफ फुल इंजॉय करते हैं, अपने ऊपर कोई टेंशन नहीं लेते हैं, वो अपनी लाइफ खुल के जीते हैं। यहाँ एक कल्चर एक और है कि यहाँ पे क्या होता है कि जो यहाँ के जो बच्चे होते हैं वो अपने माँ बाप के लिए दारू लेके जाते हैं, यानी कि बोतल। और दारू वो वैसी दारू नहीं होती है, रेड वाइन होती है। मतलब यहाँ की जो रेड वाइन होती है वो क्यों लेके जाते हैं, जैसे अपने माँ बाप से मिलना होता है, वो अपने माँ बाप से जब मिलने जाते हैं तो वो ऐसे ही नहीं चले जाते, वो क्या है माँ बाप से पहले पूछते हैं कि हम आपसे मिलने आ रहे हैं, तो अगर माँ बाप बोलते हैं हाँ भाई मिलने आ जाओ तभी जाते हैं, और या तो वो उनके घर जाते हैं या रेस्टोरेंट में उनको बुलाते हैं। तो बच्चे वहाँ अपने माँ बाप के लिए दारू की बोतल लेके जाते हैं, यानी कि रेड वाइन लेके जाते हैं, और वहाँ वो आराम से बातें करते हैं।
धीरे धीरे वाइन पीते रहते हैं, बच्चे भी माँ बाप भी, और बात, बातचीत करते रहते हैं अपने बारे में, अपनी फैमिली के बारे में जो भी है। हम लोग जब इंडिया में अपने किसी के घर जाते हैं मेहमान के तो हम फल फ्रूट लेके जाते हैं, लेकिन यहाँ का कल्चर है कि यहाँ के जो बच्चे होते हैं या बड़े होते हैं, रेड वाइन की बोतल लेके ज़रूर जाते हैं। और एक यहाँ का कल्चर मैंने क्या देखा है कि यहाँ पे जो बच्चे होते हैं, वो अपने अपने से जो बड़े होते हैं, बच्चे उनका नाम लेते हैं। हम लोगों को तो कितना बुरा लगता है अगर कोई हमारे को नाम से बोलता है कोई बच्चा, लेकिन यहाँ पे क्या होता है, नाम लेने को बहुत अच्छा माना जाता है। जैसे हमारा वंश है, वो स्कूल जाता है तो वो स्कूल में क्या होता है, अपनी मैडम, उसकी मैडम है, उसका नाम जीना है तो वो कहेगा जीना मैडम। तो मैडम बड़ी खुश होती है कि भाई बच्चा यहाँ पे नाम ले रहा है अपनी मैडम का। तो यहाँ पे मतलब बड़ा अच्छा माना जाता है नाम लेने को। जब हम यहाँ एक बार पहले आए थे तो यहाँ पे क्या हुआ कि हम लोगों को यहाँ के लोग जो यहाँ के लोग हैं, वो कि भाई जो ये इंडिया से आए हैं, उनको इंग्लिश नहीं आती तो वो इंग्लिश सिखाते हैं यहाँ के लोग, स्कूल में बुलाते हैं। तो जब हम लोगों को स्कूल में बुलाया तो हम लोगों को इंग्लिश सिखाई ताकि हम लोग उनसे बातचीत कर सकें। तो तो यहाँ के जो जो टीचर थे, हमारे टीचर बने थे, वो जर्मनी के थे और वो हमसे कह रहे कि भाई मेरा नाम लो, मेरा नाम लेके मुझे बुलाओ। तो जब हम अगले दिन उनसे मिलने गए तो वो हमने उनको good morning good morning sir बोला तो उन्होंने कहा नहीं, नाम लो मेरा। तो क्या नाम था उनका? अभी तो मैं नाम भूल गई हूँ क्योंकि ये बात काफ़ी साल पुरानी हो गई है, चार पाँच साल हो गए तो इसलिए मैं ये चीज़ नाम भूल गई अभी। मतलब यहाँ पे ऐसा कल्चर है कि नाम लेके बुलाते हैं और उनको बड़ी खुशी होती है कि भाई मुझे ये याद करते हैं मतलब मुझे जानते हैं, मेरा नाम ले रहे हैं। अच्छा यहाँ का एक कल्चर और है। क्या कल्चर था यार, मैं भूल गई। जो यहाँ का त्यौहार है, हम लोगों का जैसे दिवाली होता है तो ऐसे ही यहाँ के लोगों का जो त्यौहार है वो होता है क्रिसमस। मतलब कि यहाँ पे क्रिसमस के त्यौहार को दिवाली की तरह ही मनाते हैं यहाँ के लोग। और यहाँ के जो लोग हैं, जहाँ पे पैदा होते हैं, वहीं पे ही मतलब सारी उम्र बिता देते हैं। यानी कि अगर वो गाँव में है तो गाँव में उनको आराम से जॉब वगैरह मिल जाती है, वो गाँव से बाहर शहर की तरफ़ जाते ही नहीं है। तो यहाँ पे इतनी जॉब है मतलब उन्हें दूसरी जगह जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, वो वहीं अपनी सारी उम्र बिता देते हैं। तो बात करते हैं कपड़ों की। तो देखो, मैंने तो यहाँ पे कलरफुल कपड़े पहने, लेकिन जो यहाँ के लोग हैं वो उनको ज़्यादातर डार्क कलर ही पसंद आते हैं और वो कलर में भी ज़्यादातर वो ब्लैक कलर ज़्यादा पसंद करते हैं यहाँ के लोग। जितनी भी औरतों को मैंने देखा है, ज़्यादातर काले कपड़ों में ही देखा है यहाँ पे। मतलब यहाँ यहाँ के लोग जो हैं, यहाँ के लोग काला रंग ज़्यादा पसंद करते हैं। तो अब बात करते हैं यहाँ के खाने पीने की। जो यहाँ के लोग हैं, उनको ज़्यादा मसाले वाला खाना पसंद नहीं होता। ज़्यादातर वो अपने खाने में क्या है नमक और काली मिर्च यही इस्तेमाल करते हैं। हम लोग तो जैसे ज़्यादा मसाले वाला खाते हैं, यहाँ के लोग ज़्यादा मसाले वाला खाना नहीं खाते। तो दोस्तों यहाँ एक चीज़ और है कि यहाँ पे जो लोग होते हैं, जो कुत्ते पालते हैं, जिन्होंने कुत्ता बिल्ली पाल रखा होता है मतलब बिल्ली तो नहीं, कुत्ता जिन्होंने पाल रखा होता है, वो अपने साथ में जब कुत्ते को घुमाने ले जाते हैं तो अपने साथ एक थैली लेके चलते हैं, साथ में एक थैला ज़रूर रखते हैं। और क्या होता है, कुत्ता कहीं पे रास्ते में पॉटी कर देता है तो वो उसकी पॉटी उठा के ले जाते हैं और अपने घर जाके अपने जो टॉयलेट सीट है मतलब टॉयलेट है, उसमें डालते हैं। यानी कि यहाँ इधर उधर नहीं करने देते। और दूसरा, यहाँ पे आवारा जानवर आपको नहीं दिखेंगे। मतलब कि यहाँ पे आवारा जानवर कहीं पे भी नहीं दिखते। तो दोस्तों यहाँ पे क्या है, ऑटो रिक्शा यहाँ पे कहीं पे भी नहीं है। ऑटो रिक्शा आपको कहीं नहीं मिलेगा, कैब तो मिल जाएगी, लेकिन ऑटो रिक्शा वगैरह यहाँ कोई नहीं होते। यहाँ ठेले वाले कोई नहीं होते। यहाँ पे छोटे जो होते हैं, मॉल ही मिलेंगे आपको बड़े बड़े मॉल होंगे या छोटे मॉल होंगे, वहीं पे ही दुकानें होती हैं। तो यहाँ पे अलग से कोई ऐसे दुकानें नहीं होती कि जो जैसे मतलब कोई ठेले वेले वाला नहीं होता अलग से। यहाँ ये है। तो दोस्तों देखो, यहाँ इतना खूबसूरत नज़ारा लग रहा है। ये आप देख सकते हो मेरे पीछे कितना खूबसूरत नज़ारा है और आसमान भी देखो कितना खूबसूरत लग रहा है। और अभी अभी बारिश आने वाली है क्योंकि ये देखो ये काले बादल आ गए हैं और फटाफट भागते हैं अपने घर की तरफ़ को क्योंकि बारिश आने वाली है। मेरे यहाँ का तो जो देख के मेरे को <laughs> गाना याद आ रहा है कि चलते चलते, नहीं नहीं, क्या था ये? कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना। तो यूँ ही मेरी वीडियो देखते रहना, कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना। और अगर आपको थोड़ी सी भी पसंद आए तो प्लीज़ शेयर ज़रूर करना और एक लाइक तो अभी तुरंत ही कर देना। वैसे मैं बहुत कोशिश करती हूँ अपनी अच्छे से अच्छे वीडियो दिखाऊँ आप लोगों को, लेकिन हो सकता है कहीं पे कमी रह जाती होगी तो उसके लिए माफ़ करना। लेकिन प्लीज़ मेरी वीडियो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट्स करके बताना आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। तो आपसे मिलेंगे अपनी नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और मैं हाँ मैं आपसे ये कहने वाली थी कि जो यहाँ के लोग होते हैं बहुत ही फ्रेंडली होते हैं, मतलब बहुत ही अच्छे होते हैं, उनका स्वभाव बहुत अच्छा होता है। और अरे यार ये तो चालू ही नहीं करा। तो बारिश का मौसम हो रखा है, मतलब बारिश का मौसम पहले भी बारिश हो रही थी तो अब रुक रुक रखी थी, लेकिन अभी फिर से ऐसे काले बादल ज़्यादा हो गए हैं, अभी फिर बारिश शुरू होने वाली है। तो आपसे बाकी की बातें घर जाके होंगी। इस तरफ से सीन दिखा दो ना घर का, इधर का।